Hello friends, welcome to my channel Priya's Art Fun Creation. मैं हूँ Priya. So friends, in today's video we will see class 6 English Honeysuckle textbook chapter number 2 poem The Kite. So let's start. The Kite. How bright on the blue is a kite when it's new. कि अब जो काइट है वो जब नई नई होती है तो वो जब आसमान में, नीले नीले आसमान में जब वो उड़ती है तो कितनी सुंदर लगती है। With a dive and a dip it snaps its tail. तो अब जैसी वो उड़ती है झूलते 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 झूलते, तो वो अपनी जो पीछे की उसकी जो टेल होती है, जो एक प्लास्टिक की बनी होती है, उसे वो हिलाती है। Then soars like a ship with only a sail. तो अब वो जैसे शिप ऊपर नीचे नदियों में, समुद्र में ऐसे शिप्स ऊपर नीचे होती है ना जब समुद्र का बहा बाहर आता है, तो उसी तरह वो काइट भी ऊपर नीचे होती है, झूलती है और हमें बहुत मज़ा भी आता है। As over tides of wind it rides, कि अब जो वो टाइट यानी जो टाइट होती है उसका जो धागा होता है तो धागों को हम हिलाते हैं, पर ज़्यादा से ज़्यादा वो जो जिस तरफ हवा होती है उसी तरफ वो ज़्यादा टाइट होती है, ज़्यादा खिंची चली जाती है उसी हवा के बहाव में। Climbs to the crest of a gust and pulls. तो अब वो जैसे बहुत ऊँची चली जाती है, बहुत ऊपर, यानी क्रेस्ट मतलब बहुत ऊंचाई पे चली जाती है, तो हम उसे, उसका जो धागा है उसे खींचते खींचते हैं, जैसे पुल करते हैं और बहुत मतलब हिलाते हैं तो वो अलग अलग डायरेक्शंस में जाती है। Then seems to rest as wind falls, कि अब फिर वो गिर जाती है तो फिर वो रेस्ट करने लगती है, यानी आराम करती है। When string goes slack you wind it back, कि अब जैसी जो उसके धागा है वो ढीला हो जाता है, यानी मांझा भी बोलते हैं उस धागे को, तो जब वो मांझा ढीला हो जाता है तो हम उस धागे को दोबारा से खींचते हैं कि ताकि वो दोबारा से अच्छे से टाइटली उड़ने लगे। And run until a new breeze blows, कि अब वो फिर तब तक उड़ती रहती है नॉर्मल में जब तक हम उसका दोबारा से मांझा यानी जो धागा है और जब तक हम उसे दोबारा से नहीं खींचते हैं तब तक वो उड़ती रहती है नॉर्मल उसमें। It wings fill and up it goes, how bright on the blue is a kite when it's new. तो अब जब वो ऊपर जाती है अपने विंग्स को फैलाते हैं, यानी अब उसके जो साइड साइड के विंग होते हैं उनको वो जैसे हिलाते हिलाते ऊपर जाती है तो भी कितनी सुंदर लगती है। नीले गगन में यहाँ पे वो दोबारा वो सेंटेंस रिपीट कर रहा है कि नीले गगन में कितनी सुंदर काइट लगती है जब वो न्यू होती है।
But a raggeder thing you will never see. मतलब बहुत कम आप ये चीज़ देखते होगे कि when it flaps on a string in the top of a tree. तो अब बहुत कम चीज़ आप ये देखते होगे, बहुत किसी किसी के साथ होता है कि जब वो हमारी काइट यानी हमारी पतंग किसी दूसरी की पतंग से धागे से टकराती है तो हमारे किसी ना किसी की पतंग, हम दोनों में से किसी ना किसी की पतंग कट जाती है और वो किसी बड़े से पेड़ के या फिर नीचे जाकर गिरती है या किसी छत पे गिरती है, बड़े से पेड़ में जाके अटक जाती है। तो कितना बुरा लगता है कि हमने इतना उड़ाया उसे, पर मज़ा भी बहुत आया उड़ाने में। सो फ्रेंड्स, इस पोएम को लिखा है हैरी बेन ने। So now let's see the question answers. So friends, these are the question answers of the poem. Working with the poem. Question 1. List out the action words in the poem. Find out the meanings of these words. तो अब हमें पोएम के अंदर से कुछ वर्ड्स फाइंड आउट करने हैं और उनके मीनिंग्स भी लिखने हैं। So friends, these are the sentences and their meanings and the words. Answer is dive, to enter into water intentionally, especially with the head first. Dip, to enter into water momentarily. Snaps, to make a sharp or cracking sound. Soars, to fly aloft. Rides, to sit and travel on the back of an animal. Flaps, to toss sharply. Pulls, to exert force upon to cause or tend to cause motion toward the force, यानी pulls. Question 2. Read these lines from the poem. This soars like a ship with only a sail. The movement of the tailless kite is compared to a ship with a sail. This is called a simile. Can you suggest what are who? Question 2. Read these lines from the poem. Then soars like a ship with only a sail. The movement of the tailless kite is compared to a ship with a sail. This is called a simile. Can you suggest what or who the following actions may be compared to? कि अब हमें बताना है कि ये वाले एक्शंस और किस किस सेंटेंसेस से कंपेयर हो सकते हैं। तो आंसर है कि ये डियर से कंपेयर हो सकते हैं कि वो डियर की तरह भागता है, he runs like a deer, he eats like a horse, कि वो हॉर्स की तरह खाता है। She sings like a nightingale, कि वो नाइटिंगेल यानी रात में लोरी, जैसे मम्मी हमें लोरी गा के सुनाती है, ऐसे लोरी गाते हुए गाता है। It shines like a glowworm, कि ग्लोवॉर्म की तरह वो चमकता है।
It flies like a kite कि वो काइट की तरह उड़ता है। Question 3. Try to make a kite with your friends. Collect the things required such as color paper and many etc. So friends, this is a, a type of activity. You can do it by yourself. I hope that you will make it and tell me in the comment section that how you make it and your kite fly or not. If it fly, so how you feel by flying it. So friends, this is the poem with question answers. I hope that you like it. If you like it, so please like, share and subscribe to my YouTube channel. Meet you in my another video with another chapter. For now, bye bye and thanks for watching.